चीन की कंपनी पीपूस लिबरेशन आर्मी ने वैक्सीन विकास कारिक्रम पर पूरी तरह से काबू पा लिया है। इस कंपनी ने पाकिस्तान को प्रस्ताव दिया कि वो पाकिस्तान को कोरोना वारिस की वैक्सीन के लॉंच करने वाले पहले कुछ देशों में से एक बना देगा। खास बात यह है कि कंपनी अभी तक WHO की एहम कंडिडेट वैक्सीन लिस्ट में शामिल नहीं है। ऐसे में पाकिस्तान को भीजा गया प्रस्ताव सुरक्षा को लेकर शक बढ़ा रहा है। वाशिंटन इस्थित वुड्रो विल्सन की ग्लोबल फैलो फरहाना इस्पहानी ने इस कदम के पीछे चीन पर सवाल उठाया है। उन्होंने ट्वीटर पर लिखा कि मानो गिनी पिग क्या वो प्रधान मंत्री जिनमें देश की मज़िदों को बंद करने के लिए अकल या इक्चा शक्ती नहीं दिखी वो चीन को इसके लिए ना कह पाएंगे।